crypto मार्केट में एक भारी डंप देखने को मिला है। bitcoin की बात करें, साढ़े पांच परसेंट गिरावट है। वहीं अगर हम ALTCOINS की बात करें तो कई ALTCOINS में दस परसेंट, कई में बीस परसेंट, मतलब पूरा crypto मार्केट अभी जो है ब्लीड कर रहा है। वहीं अगर हम फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करें तो ये भी काफी गिर गया है। तो मार्केट में फियर का माहौल जो है वो काफी ज्यादा बढ़ रहा है। अब यही हमारे लिए काफी अच्छा मौका हो जाता है ऑल्ट्स में अपनी एंट्री बनाने का। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस डंप का रीजन क्या है, साथ ही साथ कुछ ALTCOINS बताऊंगा जिसमें कि आप जो है DCA कर सकते हैं, जिससे कि और अच्छा एंट्री प्राइस आपको मिल पाए। नमस्कार दोस्तों, मैं साहिल दुबे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस चैनल पे। तो इसराइल और ईरान के बीच में यहां पर वॉर एक्सपेक्ट की जा रही है, इसके पीछे ओरिजिन आखिर क्या है? तो एक अप्रैल को यहां पर एक अटैक हुआ था सीरिया में, जिसमें कि कई सारे ईरानियन ऑफिसर्स भी जो है वो मारे गए थे। अब यूएस और इसके जो यूरोपियन एलाइज हैं उन्हें ये डर है कहीं जो है इसराइल और ईरान में ये वॉर न स्टार्ट हो जाए। वहीं अगर आप देखते हैं तो अमेरिका का ये कहना है Iran should not think of moving forward, यानी कि ईरान को अब ज्यादा आगे नहीं आना चाहिए। आप सबको पता है, अब आपको ये चीज पता है कि नहीं, अगर ईरान ने इसराइल पर हमला कर दिया तो अमेरिका भी जो है इसराइल के सपोर्ट में पूरी तरीके से आ जाएगा और एक बड़ी वॉर यहां पर जो छिड़ सकती है। तो ये एक देखिए शॉर्ट अपडेट है वॉर की, आप जाकर के न्यूज वगैरह से अपडेट रहिएगा। इसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम के लिंक मिल जाएगी। अब अगर हम वॉर्स की बात करें तो यहाँ पर जो है रशिया ने इन्वेड किया था यूक्रेन को। डेट क्या थी? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू, जो वॉर अभी तक चल रही है। अब इस वॉर के होने पर आखिर हुआ क्या था? तो bitcoin के हम इसी दिन का अगर चार्ट देखें तो जब वॉर की न्यूज वगैरह आ रही थी उस टाइम पर जो है काफी ज्यादा जो है पैनिक का माहौल था। तो यहां पर आप देख रहे हैं किस तरीके से मार्केट जो गिरता जा रहा था। अगर हम वॉर की न्यूज़ की बात करें तो सोलह तारीख से ही मार्केट में जो भारी गिरावट आई थी, करीब जो सत्रह परसेंट से डाउन हो गया था। लेकिन जब यहां पर वॉर ये अनाउंस हो गई, डिक्लेयर हो गया सारी चीजें, उसके बाद अगर आप यहां पर देखते हो तो bitcoin में हमें जो पंप देखने को मिला था, यानी कि जब न्यूज आती है उस टाइम पर लोग डर करके कॉइन्स को निकालने लगते हैं और कॉइन में डंप आता है। वेल्स की भी यहाँ पर जो मूवमेंट रहती है जो कि कॉइन्स को डंप करते हैं। लेकिन जब वॉर अनाउंस हो गई तो सभी का सेंटिमेंट चेंज हो गया और जो रिटेल इन्वेस्टर है उनका सेंटिमेंट ये कहता था कि नहीं अब जो मार्केट और नीचे जाएगा। वहीं पर जो वेल्स से अपना गेम खेला और करीब जो अट्ठाईस तारीख को हमने देखा कि काफी बड़ी एक कैंडल बनी, काफी भारी वॉल्यूम से, जहां पर कि बहुत सारे जो शॉर्ट्स थे वो लिक्विडेट हो गए। अब वही सेम चीज जो इसराइल और हमास के बीच जो हुआ था उस वॉर में भी हुआ था। और अगर हम bitcoin की बात करें तो bitcoin जो है अभी कुछ दिन पहले अपने ऑल टाइम हाई को टच कर चुका है, जबकि यूक्रेन, रशिया और इसराइल, हमास इन दोनों की वॉर जो है चल रही हैं। तो वॉर जब भी होती है तो यहाँ पर हमें जो crypto मार्केट में फायदा ही देखने को मिलता है। और वहीं अगर हम एस एंड पी 500 कंपनीज की बात करें जो कि रिप्रेजेंट करता है यूएस की जो टॉप कंपनीज हैं, तो इसमें हमें जो भारी गिरावट देखने को मिली है वहीं हंड्रेड पीरियड के ईएमए पर इसका आकर के जो है सपोर्ट मिलेगा। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो पचास पॉइंट से नीचे और जाएगा। अगर मान लीजिए सिचुएशन ज्यादा खराब हो रही है तब ये चीज हो सकती है। और आप सब अगर crypto मार्केट में पहले से हैं तो आपको पता है कि यूएस मार्केट को कहीं ना कहीं कॉपी करता है bitcoin भी, तो उस तरीके से हम जो अपने bitcoin के ट्रेड्स को प्लान करेंगे। bitcoin की बात करें तो अभी ये जो अपने जोन में चल रहा है, जैसे कि साइडवेज मैंने आपको बताया था कि साठ हजार से लेकर तिहत्तर हजार नौ सौ के आसपास अगर ये बीच में रहता है तो अच्छी चीज है। साठ हजार को अगर ये ब्रेक करता है तब जो थोड़ी बुरी चीज हो सकती है। कुछ दिन पहले इसने जो है चौसठ हजार तीन सौ के आसपास एक सपोर्ट लिया था, वही सपोर्ट देखिए आज भी इसने लिया है। लेकिन देखते हैं कि अगर मार्केट जो है यहाँ से रिकवर करता है फिर और टूटता है। रिकवर करता है तो अच्छी बात है। उसके लिए मैं आपको क्या बताऊंगा कि आज आप अपने एंट्री कुछ ALTCOINS में बना सकते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको कुछ इस तरीके से चार्ट वगैरह दे करके बताया जाता है कि bitcoin में और क्या हो सकता है। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताते हैं कब आप अपने एंट्री ले सकते हैं। टेलीग्राम के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ वॉर की क्या अपडेट है वो भी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। पहले कॉइन की बात करें जिसमें कि आप अभी जो DCA कर सकते हैं। DCA का मतलब होता है डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, यानी कि जब जब यहाँ पर डिप आए तो आप जो अपने एंट्री बनाते हैं जिससे कि जो पूरी आपकी एंट्री प्राइस होती है वो थोड़ा जो है स्टेबल हो जाती है, वो एक लेवल में आती है। मतलब कि आपने ऊपर ही बाय किया, आपने नीचे ही बाय किया। तो अभी अगर सोल की बात करें तो यहाँ पर जो तेरह परसेंट ये डाउन है, एक सौ बावन डॉलर पर ये आ चुका है। कुछ दिन पहले इसने जो दो सौ का आंकड़ा भी टच किया है और बेयर रन में इतना ज्यादा गिरने के बाद, मतलब कि बारह डॉलर आठ डॉलर पर गिरने के बाद इसने इतनी अच्छी रिकवरी दिखाई है, तो कुछ तो दम होगा इसमें। तो सोल में आपने जो एंट्री यहाँ पर बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। दूसरे कॉइन की बात करें जो कि आज की डेट में अठारह परसेंट से डाउन है और ये आरडब्ल्यूए का काफी बड़ा प्रोजेक्ट है। आरडब्ल्यूए यानी कि रियल वर्ल्ड एसेट, इसका नाम है अवलांच एवैक्स। इसमें भी आप जो जाकर के DCA कर सकते हैं। और ऐसा नहीं कि एक बार में पूरे पैसे अभी आपने लगा दिए। देखिए वॉर की सिचुएशन जो है वो ये कहती है कि अगर अमेरिका भी यहाँ पर वॉर में कूदता है तो हमें ये गिरावट और बड़ी देखने को मिल सकती है। तो आप कभी भी इन्वेस्ट करिएगा, पार्ट वाइज में इन्वेस्ट करिएगा। मतलब कि अगर एक लाख रुपए आपको करने हैं तो बीस हजार रुपए आप आज कर दीजिए, उसके बाद वेट करिए। अगर एंट्री मिलती है और अच्छी तब तो इन्वेस्ट करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। छोटे इन्वेस्टमेंट पे ही प्रॉफिट लेंगे लेकिन रिस्क नहीं लेंगे। थर्ड कॉइन की बात करेंगे, उसका नाम है पॉलीगन मैटिक। ये एक लेयर टू प्रोजेक्ट है, कितना अच्छा परफॉर्म करता है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ऑल टाइम हाई करीब जो तीन डॉलर के आसपास ही गया, अभी भी आपको ये पचहत्तर सेंट के आसपास मिल रहा है। पिछले एक महीने में ये करीब सैंतीस परसेंट से डाउन है और आज की डेट में अगर बात करें तो पंद्रह परसेंट से डाउन है। साथ ही साथ अगर हम इसके चार्ट को देखें तो यहाँ पर जो डबल बॉटम भी बना रहा है। फोर्थ कॉइन की बात करेंगे, उसका नाम है एप्टॉस। एप्टॉस में जो करीब इक्कीस परसेंट की गिरावट आई है, पिछले सात दिनों में करीब सत्ताईस परसेंट से गिरा है। उसके पीछे का रीजन क्या है? एप्टॉस की भी हाल ही में जो अनलॉकिंग हुई है जिसके चलते ये जो काफी गिर रहा था और ये वॉर की न्यूज के बाद और ज्यादा गिर गया। एप्टॉस एक लेयर वन ब्लॉकचेन है जो कि प्रूफ ऑफ स्टेक कंसेंसस पे काम करता है। फिफ्थ कॉइन की बात करें उसका नाम है फाइल कॉइन। ये डेटा स्टोरेज का काम करते हैं, जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम है। आज की डेट में करीब जो बीस परसेंट से डाउन हो चुका है। सिक्स कॉइन की बात करें जिसका नाम है इम्यूटेबल एक्स। ये सारे जो मैं आपको प्रोजेक्ट बता रहा हूं इनमें जो है काफी ज्यादा पोटेंशियल है, लेकिन अभी तक जो है इन्होंने अपने पोटेंशियल के हिसाब से हमें ग्रोथ नहीं दिखाई है। ग्रोथ अच्छी दिखाई है ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, लेकिन आज की डेट में एक अच्छा मुझे एंट्री प्राइस लगा तो ये सारे कॉइन्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अठारह परसेंट से ये डाउन है और तीन बिलियन डॉलर की इसकी जो अभी तक मार्केट कैप है। लेयर टू प्रोटोकॉल है जो कि एनएफटीज के लिए काम करता है जो कि इथीरियम के ब्लॉकचेन पर बनती हैं। ये सारे प्रोजेक्ट जाकर के आप एक बार चेकआउट करेगा, इनमें से किसी में भी अगर आपको DCA करना होगा तो कर सकते हैं। और वॉर की न्यूज के बारे में हमेशा अपडेटेड रहिएगा। और अगर आप चाहें तो एक बार जो प्रीवियस bitcoin का चार्ट जाकर के देख सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक जरूर करिएगा। bitcoin की हाल्विंग भी होने वाली है तो इसे हम जो प्री हाल्विंग डंप भी बोल सकते हैं। एक अच्छा एंट्री हमें जो आज की डेट में मिल रहा है। चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर सकते हैं, ऐसी videos आपको मिलती रहेंगी। मैं कोई भी financial advisor नहीं हूं, जो सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं मेरे खुद के आइडियाज, मेरे खुद के प्लान्स रहते हैं। कहीं भी इन्वेस्ट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च जरूर करिएगा। मिलता हूं नए वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।